Hello friends, welcome to back my YouTube channel Row To Success में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NBCC various post online form 2021 के एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका NBCC India limited की तरफ से आपका यहाँ पर न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो किस तरह से आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, इसके बारे में हम कंप्लीट डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख पा रहे हो एनबीसीसी की तरफ से आपका यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है आपका यहाँ पर फाइनली जारी कर दिया गया है, जिसके जो ऑनलाइन आवेदन है आपके यहाँ पर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। तो किस तरह से आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले यदि आपने हमारा YouTube channel Row To Success को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स अभी सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे। तो फ्रेंड्स चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो, एप्लीकेबल हो, तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो हेलो दोस्तों, यहाँ पर आप देख पा रहे हो NBCC India limited, जिसकी तरफ से आपके नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यहाँ पर आपका NBCC various post recruitment 2021 के लिए एप्लीकेशन फॉर्म मांगे गए हैं। यहाँ पर आपका एडवर्टाइजमेंट आपको देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर आप सौ डिटेल में इसका नोटिफिकेशन चेकआउट कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इसकी इंपॉर्टेंट डेट की। तो यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन है वो आपके 9 दिसंबर 2021 से स्टार्ट हो चुके हैं और आपके यहाँ पर अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन की वो आपके 8 जनवरी 2022 तक एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किए जाएंगे। और हम बात करें इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो प्रोजेक्ट मैनेजर की आपके यहाँ पर वन थाउजेंड रुपये रखी गई है। साथ ही मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए पाँच सौ रुपये फॉर्म फीस रखी गई है। बैकलॉग वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर आपको कोई भी फॉर्म फीस नहीं रखी गई है। साथ ही एस सी एस टी और पी एच कैंडिडेट के लिए भी आपको यहाँ पर कोई भी फॉर्म फीस नहीं रखी गई है। अपना पेमेंट आप यहाँ पर क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के माध्यम से कर पाएंगे। अब हम बात कर लेते हैं इसकी एज लिमिट की। तो दोस्तों, यहाँ पर आपकी जो एज है 8 जनवरी 2022 तक आपकी कंप्लीट होनी चाहिए, जिसमें आपकी जो मैक्सिमम एज है आपकी 25 से आपके यहाँ पर 47 ईयर रखी गई है। दोस्तों, यहाँ पर आपकी जो एज है अपनी पोस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। और हम बात करें इसकी एज रिलैक्सेशन की, तो यहाँ पर आपकी जो भी एनसीसी आपके यहाँ पर जो पोस्ट है उसके अकॉर्डिंग आपको देखने को मिलेगी। अब हम बात कर लेते हैं इसकी वैकेंसी डिटेल की। तो यहाँ पर आपकी जो टोटल वैकेंसी है आपकी 70 पोस्ट इन्वाइट की गई है। आपका पोस्ट नेम आपका अलग अलग रखा गया है। साथ ही आपकी क्वालिफिकेशन बीए बीटेक वगैरह अगर आपने इलेक्ट्रिकल में कर रखी है तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों, यहाँ पर आपकी अलग अलग पोस्ट इन्वाइट की गई है। यहाँ पर आपकी जो स्टेनोग्राफर बैकलॉग की जो वैकेंसी है इसमें आपकी बैचलर डिग्री रखी गई है, जो कि आपकी किसी भी यूनिवर्सिटी एंड आपका यहाँ पर रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होना चाहिए। साथ ही आपका टाइपिंग टेस्ट मांगा गया है, तो आपका यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी में आपका यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट होगा। साथ ही आपको यहाँ पर एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। एज लिमिट भी यहाँ पर आपकी दी गई है। दोस्तों, यहाँ पर आपकी 3 पोस्ट आपके यहाँ पर ऑफिस असिस्टेंट में आपको देखने को मिल जाती है, जिसमें भी आपकी बैचलर डिग्री रखी गई है। तो इस तरह से आपकी जो भी कंडीशन है आप उसको अच्छे से चेकआउट करेंगे, then उसके बाद ही अपने फॉर्म को आप फिलअप करेंगे।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो, रिक्रूटमेंट पोर्टल आपके सामने यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको लेटेस्ट न्यूज़ में आपके यहाँ पर जो एडवर्टाइजमेंट आपको दिया गया है इसको आप डाउनलोड करके चेकआउट कर सकते हैं। और आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है कैंडिडेट लॉगिन वाला सेशन। तो अगर आपने आवेदन कर रखा है तो यहाँ पर आपकी लॉगिन आईडी एंड आपका पासवर्ड फिलअप करना है। Then यहाँ पर आपको इस कैप्चा को फिलअप करने के बाद आपको इसको डिक्लेयर करना होगा और आप यहाँ पर लॉगिन करेंगे। अगर आपने पहले आवेदन नहीं किया है तो यहाँ पर आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख पा रहे हो आपका यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन का फॉर्म है आपका यहाँ पर ओपन हो चुका है। तो आपको यहाँ पर दो सेशन देखने को मिल जाता है, जिसमें आपका फर्स्ट आपका यहाँ पर पोस्ट के लिए अप्लाई करना होगा और सेकंड आपकी जो भी पर्सनल डिटेल होगी आपको फिलअप करनी होगी। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको यहाँ पर जो अपना पोस्ट है उसको सेलेक्ट करना है। तो आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप उसको सेलेक्ट करेंगे। तो इनमें से आपको एक पोस्ट सेलेक्ट करनी है, उसको सेलेक्ट कर लेना है। Then यहाँ पर आपको जो है नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर आप फर्स्ट पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपका सेकंड ऑप्शन ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको दिया रहता है नोट, आपको यहाँ पर दिया रहता है कि name and father name should be as matriculation education certificate. So friends यहाँ पर आपको ये बोल रहा है कि आपका जो भी नेम है, आपका जो भी फादर नेम है वो आपकी मेट्रिकुलेशन यानी कि आपकी टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग आपको फिलअप करना है। और आपको यहाँ पर जो स्टार दिखाई दे रहा है ये चीज़ें आपको फिलअप करनी अनिवार्य है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सबसे पहले आपका जो भी फर्स्ट नेम है आपको एंटर करना है, then आपका मिडिल नेम और आपका लास्ट नेम आपको एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो फादर नेम है वो फादर नेम आपको एंटर करना है। और दोस्तों यदि आप यहाँ पर पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से आते हो तो आपको येस या नो सेलेक्ट करना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी जो भी कैटेगरी है वो कैटेगरी आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो आप उसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों ये आपसे बोल रहा है कि अगर आपने NBCC डिपार्टमेंट में अगर आपने एम्प्लॉयर के तौर पर कार्य किया है तो यहाँ पर आपको येस या नो सेलेक्ट करना है। और फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर एक्स सर्विसमैन हो तो आपको येस या नो सेलेक्ट करना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ आपको एंटर करना है। तो यहाँ पर आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ आपको इस तरह से सेलेक्ट करना होगा। तो फ्रेंड्स जैसे ही आप यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो भी टोटल एज होगी आपके यहाँ पर काउंट होकर शो हो जाएगी। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी जेंडर है वो जेंडर आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आप मेल हो, फीमेल हो या ट्रांसजेंडर हो आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी मैरिटल स्टेटस है आपको सेलेक्ट करना है। आप मैरिड हो या सिंगल हो या डाइवर्स हो आपको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी ईमेल आईडी है वो ईमेल आईडी आपको एंटर करना है। Then यहाँ पर आपका जो भी मोबाइल नंबर है वो टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आपको एंटर करना होगा। अब आपको अपना जो ईमेल आईडी है अपनी ईमेल आईडी के थ्रू आपको यहाँ पर अपना ओटीपी सेंड करना होगा। तो यहाँ पर आपकी मोबाइल नंबर और आपके जीमेल से आपको ओटीपी सेंड करना होगा और उसको आपको वेरीफाई करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो आधार नंबर है आपको एंटर करना है। अगर आप देना चाहते हैं तो उसका नंबर दे सकते हैं, नहीं तो ये आपका ऑप्शनल रहेगा। Then उसके बाद आपका जो रिलीजन है वो रिलीजन आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप हिंदू हो, मुस्लिम हो या इस्लाम हो, जिस भी रिलीजन से आप बिलोंग करते हो आपको सेलेक्ट करना होगा। और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आता है आपका कम्युनिकेशन डिटेल। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी डिटेल है वो कंप्लीट डिटेल आपको एंटर करना होगा।
तो यहाँ पर आपका जो भी एड्रेस है वो एड्रेस आपको एंटर करना है। देन यहाँ पर आपका जो भी स्टेट है वो स्टेट आपको सेलेक्ट करना है। तो इनमें से आपका जो भी स्टेट हो आपको सेलेक्ट करना है। और सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी सिटी है वो सिटी का नेम एंटर करना है और आपका यहाँ पर जो भी पिन कोड है वो पिन कोड आपको एंटर करना होगा। एंटर करने के बाद दोस्तों अगर आपका यहाँ पर परमानेंट एड्रेस और आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पर आप सेम पर एंटर करेंगे तो आप इस चेक बॉक्स को क्लिक करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको वैलिडेट करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है और आने के बाद आपको यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों इस तरह से आपको यहाँ पर इंस्ट्रक्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपसे बोल रहा है कि अगर आप यहाँ पर सबमिट करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सबमिट करेंगे तो आपके यहाँ पर जो भी एप्लीकेशन है उसमें आप कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको ओके वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख पाएंगे आपका यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन है आपका यहाँ पर कंप्लीटेड सक्सेसफुली हो चुका है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी मोबाइल नंबर एंड आपका रजिस्टर ईमेल आईडी है उस पर आपके एप्लीकेशन नंबर आपके सेंड कर दिए जाएंगे, तो आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ओके वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख पाएंगे आपका कैंडिडेट लॉगिन वाले सेशन पर data saved successfully and your registration detail. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी रजिस्ट्रेशन है उसकी डिटेल आपके यहाँ पर सक्सेसफुली हो चुकी है। अब आपके यहाँ पर जो भी लॉगिन आईडी है वो आपकी मोबाइल नंबर एंड आपकी ईमेल आईडी पर आपको सेंड की जाएगी। आप वहाँ पर चेकआउट करने के बाद जो भी आपको लॉगिन आईडी मिली है आप उस लॉगिन आईडी को आप इस चेक बॉक्स में फिलअप करेंगे। देन यहाँ पर आपका जो भी पासवर्ड है आप यहाँ पर एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद आपको ये जो कैप्चा दिखाई दे रहा है इस कैप्चा को एंटर करेंगे और एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर रिमेंबर मी पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको लॉगिन वाले सेक्शन पर ओके करना है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको रिक्रूटमेंट पोर्टल वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी पासवर्ड है आपको चेंज करना होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर नया पासवर्ड जनरेट करना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी एप्लीकेशन नंबर एंड आपका यहाँ पर जो भी कैंडिडेट नेम है आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर अपना न्यू पासवर्ड क्रिएट करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो पासवर्ड है वो पासवर्ड में आपको यहाँ पर एक अपर केस का यूज करना है, एक लोअर केस का, एक स्पेशल करेक्टर और एक नंबर का यूज करना है। दोस्तों यहाँ पर इस तरह से आपको क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पर पासवर्ड कंफर्म करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो पासवर्ड है आपको एट करेक्टर से लेकर पंद्रह करेक्टर यूज करने हैं और उसके बाद आपने जो भी पासवर्ड क्रिएट किया है वो आप यहाँ पर कन्फर्म करेंगे और कंफर्म करने के बाद आपको यहाँ पर जो अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपको देखने को मिल जाती है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर ना जो फॉर्म है वो आपको यहाँ पर छः स्टेप में कंप्लीट करना होगा। तो यहाँ पर आपका पहला आपका जो भी पोस्ट है आपको अप्लाई करना होगा, सेकंड में आपकी पर्सनल डिटेल आपको एंटर करनी है और थर्ड में आपका जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसकी डिटेल आपको एंटर करनी होगी और फाइव में आपका यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट है वो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं और सिक्स में आपका यहाँ पर जो भी प्रीव्यू है एप्लीकेशन का आप यहाँ पर करेंगे। देन उसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट करना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख पाएंगे आपका जो भी पोस्ट है आपने जो भी पोस्ट सेलेक्ट किया है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट करना है। अब फ्रेंड्स उसके बाद यहाँ पर आपका पर्सनल डिटेल आपको एंटर करना है। तो यहाँ पर आपकी जो भी पर्सनल डिटेल है आपको अच्छे से चेकआउट कर लेनी है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी कम्युनिकेशन डिटेल है आप उसको चेकआउट करने के बाद आपको फिर से यहाँ पर नेक्स्ट करना है।
और फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो थर्ड स्टेप है आपका यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन का आएगा। तो यहाँ पर आपका जो भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है आपको उसको टाइप करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे आपका जो भी नेम एंड आपका जो डिप्लोमा या डिग्री का नेम है आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी स्पेशलाइजेशन का नेम है आपको यहाँ पर एंटर करना है। देन यहाँ पर आपका जो भी डेट ऑफ इशू यानी कि आपका जो भी क्वालिफिकेशन है उसका डेट आपको एंटर करना होगा। तो यहाँ पर आपको इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरह से सेलेक्ट करना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी ड्यूरेशन, आपका जो भी कोर्स का ड्यूरेशन है आपको यहाँ पर ईयर में आपको टाइप करना है। और देन उसके बाद आपका यहाँ पर जो भी कोर्स का टाइप है आपको सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर आपका जो भी कोर्स का टाइप है, आप यहाँ पर फुल टाइम थे या पार्ट टाइम आपने ग्रेजुएशन की है उसकी डिटेल आपको एंटर करनी होगी। एंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नेम है आपको यहाँ पर एंटर करना है। और उसके बाद आपका जो भी परसेंटेज है ग्रेजुएशन का आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। एंटर करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है उसकी डिटेल आपको फिर से एंटर करनी है। एंड आपका जो भी रिमूव डेट एंड आपका जो भी चेंज नेविगेशन का फॉर्मेट है आपको यहाँ पर एंटर करना है। यानी कि आपका जो भी डेट ऑफ इशू था आपका अकॉर्डिंग क्वालिफिकेशन का, यानी कि आपने क्वालिफिकेशन कब पास की है उसकी डिटेल आपको एंटर करनी है। और उसके बाद दोस्तों आपका ड्यूरेशन कोर्स आपको एंटर करना है और आपका कोर्स आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपका जो भी कोर्स आपको सेलेक्ट करना है, आपका बोर्ड एंड यूनिवर्सिटी का नेम आपको एंटर करना होगा और आपका यहाँ पर जो भी परसेंटेज होगा आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। और फिलअप करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नीचे आना है। अब आपका यहाँ पर जो भी एकेडमिक डिटेल होगी आपके यहाँ पर टेंथ की वो आपको एंटर करनी होगी। तो उसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी डिग्री या डिप्लोमा का नेम है आपको यहाँ पर एंटर करना है, आपका स्पेशलाइजेशन का नेम आपको एंटर करना है एंड आपका जो भी अकॉर्डिंग क्वालिफिकेशन का जो डेट ऑफ इशू का डेट है आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। देन यहाँ पर आपका जो भी ड्यूरेशन ऑफ कोर्स है उसको आपको यहाँ पर ईयर में एंटर करना है। देन यहाँ पर आपका बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नेम आपको एंटर करना है और आपका यहाँ पर जो भी परसेंटेज है आपको फिलअप करना होगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपकी जो भी जानकारी होगी आप उसको कंप्लीट फिलअप करेंगे। और फिलअप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आता है आपका एग्जाम पेपर लैंग्वेज। तो यहाँ पर आपका जो भी एग्जाम है आप कौन सी लैंग्वेज में आप देना चाहते हैं, हिंदी या इंग्लिश, तो आपको सेलेक्ट करना है। देन यहाँ पर आपका जो भी क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट है आपको अपलोड करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे ऑल मर्ज डॉक्यूमेंट। तो तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट है यानी कि आपकी जो भी क्वालिफिकेशन है यानी कि आपकी टेंथ ट्वेल्थ जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है आपको उस पीडीएफ को मर्ज करना है, यानी कि आपकी टेंथ ट्वेल्थ और आपकी ग्रेजुएशन की जो डिग्री है यानी कि आपको उसके साथ जोड़ना है। और जोड़ने के बाद दोस्तों उसकी पीडीएफ बनाने के बाद आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर आप चूज फाइल पर क्लिक करेंगे और आप उसका पीडीएफ जो है यहाँ पर आप अपलोड करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो डॉक्यूमेंट वाला सेक्शन है आपका यहाँ पर फाइव स्टेप आपका यहाँ पर ओपन हो जाएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपका नोट दिया गया है कि अपना फोटो एंड सिग्नेचर को आपको किस तरह से अपलोड करना है। तो यहाँ पर आपका जो फोटो का साइज है आपको जेपीजी और जेपीजी में अपलोड करना होगा। फॉर्मेट आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं, सौ के बी के अंदर आपका फोटो आपको अपलोड करना है। उसके बाद आपका जो सिग्नेचर है वो सिग्नेचर आपको जेपीजी और जेपीईजी फॉर्मेट में करना होगा। देन यहाँ पर आपका जो भी कास्ट एंड आपका जो भी पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट है आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना होगा। फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी जो पीडीएफ की लेंथ है आपकी तीन से के बी के अंडर आपको अपलोड करनी होगी। तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जब फोटो अपलोड करनी होगी तो यहाँ पर आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करना है और आपका यहाँ पर जो भी फोटो है वो फोटो आपको अपलोड करना होगा। देन यहाँ पर आपको ब्लू लाइन में अपलोड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है।
उसके बाद आपका जो सिग्नेचर है वह सिग्नेचर आपको अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर आपका जो भी सिग्नेचर है आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करके अपलोड करना है। देन यहाँ पर आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो कास्ट सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर आपको इस तरह से सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर अपलोड कास्ट सर्टिफिकेट पर अपलोड करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको प्री वाला सेशन मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको प्री वाले सेशन पर आपको ओके करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख पाएंगे आपका यहाँ पर जो NBCC का जो प्री वाला सेशन है आपका यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब आपके यहाँ पर जो भी जानकारी है आप उसको चेकआउट करेंगे। तो आपके यहाँ पर जो भी पर्सनल डिटेल है आप उसको अच्छे से चेकआउट करेंगे। देन यहाँ पर आपको इस डिक्लेरेशन को I agree करना है। इन दोनों को आपको डिक्लेयर करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मिल जाता है सेव वाला ऑप्शन। तो यहाँ पर आप सेव पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपसे ये कह रहा है कि अगर आप यहाँ पर फाइनल सबमिट कर देते हो तो यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन है आपका यहाँ पर फाइनल सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जो भी एप्लीकेशन है आपको अच्छे से चेकआउट कर लेना है। देन उसके बाद ही आपको यहाँ पर ओके करना है, क्योंकि फाइनल सबमिट के बाद आपका जो एप्लीकेशन है आप उसमें कोई भी एडिट वगैरह नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख पाएंगे application form has been submitted successfully. तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन है आपके यहाँ पर सक्सेसफुली सेव हो चुका है। अब आपको यहाँ पर ओके करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख पाएंगे application form has submit successfully. तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है आपके यहाँ पर सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है आपको उसको डाउनलोड करने के बाद उसको आप रख पाएंगे। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे आना है। फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नीचे आने के बाद आपके यहाँ पर देखने को मिल जाता है डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके यहाँ पर जो भी एप्लीकेशन फॉर्म होगा आप उसको डाउनलोड करके रख पाएंगे। सो फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म होगा आप उसको डाउनलोड करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हमने बात की कि किस तरह से आप यहाँ पर रिक्रूटमेंट पोर्टल जो कि आपके यहाँ पर NBCC आपके यहाँ पर इन्वाइट किया गया है उसका फॉर्म आप किस तरह से फिलअप कर सकते हैं बिना किसी परेशानी एंड मिस्टेक के। सो फ्रेंड्स I hope कि वीडियो आपको पसंद आया है। दोस्तों वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिए। सो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।